Hello friends, welcome back in my channel real one Madhu blogger. और आप सब कैसे हैं? तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे डायबिटीज़ पेशेंट को कौन-कौन सी दाल खाना सही रहता है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो भी फ्रेंड ने मेरा चैनल ज्वाइन ना किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ, जिससे मेरी आगे आने वाली वीडियो आप तक बहुत आसानी से पहुँच सके। तो डायबिटिक पेशेंट को कौन-कौन सी दाल खाना सही रहता है, क्योंकि डायबिटीज़ एक ऐसी कंडीशन है जिसमें हमारी बॉडी ग्लूकोज को सही तरीके से यूज़ नहीं कर पाती है, जिसकी वजह से ब्लड के अंदर शुगर बढ़ने लग जाता है और शुगर जो होती है वो डायबिटीज़ बन जाती है। जैसे कि आपको पता होगा कि डायबिटीज़ में डाइट कंट्रोल करना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि शुगर भोजन खाने से ही हमारी बॉडी में जाती है। हम क्या खाते हैं, कैसा खाते हैं, इसका सीधा-सीधा असर हमारी ब्लड शुगर पर पड़ता है। इसलिए डायबिटीज़ के मरीज़ को सही चीज़ें खाना, सही ढंग से खाना और कितनी क्वांटिटी में खाना, ये सब बहुत ज़रूरी होता है। आपने सुना होगा कि दाल रोटी खाओ और प्रभु के गुण गाओ। तो दाल जो है वो सेहत के लिए बहुत ही गजब की चीज़ होती है और इसका कमाल ये है कि प्रोटीन और फाइबर से भरपूर होती है। ये बॉडी में जाकर धीरे-धीरे डाइजेस्ट होती है, जिससे ब्लड शुगर एकदम से हाई नहीं होती। वैसे तो सभी दालें अच्छी होती हैं, फ़ायदा करती हैं, बट बेस्ट दाल कौन सी है शुगर पेशेंट के लिए, ये आपको आज के वीडियो में बताएँगे। उसके अलावा चार और दाल बताएँगे, क्योंकि आप एक ही दाल रोज़ रोज़ तो नहीं खा सकते, खा के आप बोर हो जाएँगे। तो चार और दालें भी सपोर्ट में रहेंगी, जिससे आप बदल बदल कर खा सकते हैं। तो हम इन दालों को उस रैंक में रखेंगे जिससे हम उस रैंक में पीछे से चलेंगे। जैसे पांच दालें आपको बताएंगे तो पहली मैं पांचवीं बताऊंगी और जो फर्स्ट रैंक वाली दाल है उसे मैं सबसे बाद में बताऊंगी। तो नंबर पाँच से हम लोग स्टार्ट करते हैं। नंबर पाँच पर है चना। जो काले चने होते हैं वो प्रोटीन और फाइबर से भरपूर होते हैं और इसमें शुगर नहीं होती और वो धीरे-धीरे आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को अच्छा रखते हैं। अगर आप रेगुलर चने खाते हैं तो आपका इंसुलिन जो रहता है वो बैलेंस में बना रहता है और शुगर से बिल्कुल भी नहीं बढ़ती है। तो डायबिटीज़ पेशेंट को चने, काले चने ज़रूर खाने चाहिए। चने दो प्रकार के होते हैं, काबुली चना और एक होता है देसी चना। तो देसी चना आपको ज़्यादा फ़ायदा करता है, खा आप दोनों भी सकते हैं। आप नाश्ते में, खाने में इसका प्रयोग कर सकते हैं। ये ब्लड शुगर को स्थिर रखते हैं, जिसको शुगर नहीं है उसको भी बहुत फ़ायदा करता है और आपका खून बढ़ाने में भी सहयोग करता है। डायबिटीज़ के रिस्क को कम करता है। देसी चना ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है। नंबर चार पर आता है मूंग की दाल, जो दो टाइप की होती है, पीली और हरी दाल। जो हरी मूंग दाल होती है वो ज़्यादा हेल्दी होती है। प्रेग्नेंट लेडी को भी हरी मूंग की दाल ज़्यादा फ़ायदेमंद है। हरी मूंग की दाल हफ्ते में दो बार खाएं और ये कोलेस्ट्रॉल को भी कम करती है। और जो साबुत हरी मूंग दाल होती है उसे आप भिगोकर नाश्ते में भी खा सकते हैं नींबू डालकर। तो ये जो दाल है ये बहुत ही हेल्दी दाल है। और नंबर तीन पर आता है काला राजमा।
राजमा वैसे तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और सभी लोग इसे खाते हैं। ये प्रोटीन और अच्छा स्रोत है प्रोटीन का। ये आँखों और स्किन के लिए बहुत अच्छे हैं। इन्हें बनाने से पहले पानी में भिगोएँ, कच्चे ना हो, अच्छे से पके हों। ये आपकी शुगर को बहुत कंट्रोल करते हैं। और नंबर दो पर आता है मसूर की दाल। ये डायबिटीज़ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये fibre, protein, vitamin B, mineral इससे भरपूर होती है और इसे ऑयल के साथ मतलब इसमें ऑयल ज़्यादा ना डालें, इसे थोड़े से ऑयल में आप जीरा और हींग का प्रयोग करके बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा ऑयल ना डालें इसमें। और सबसे लास्ट में और फ़र्स्ट नंबर पर आती है जो बेस्ट दाल है शुगर पेशेंट के लिए, वो है चने की दाल। डायबिटीज़ के मरीज़ इसे पेट भर के खा सकते हैं बिना डर के, क्योंकि इससे बिल्कुल भी उनकी शुगर नहीं बढ़ेगी। खून की कमी को भी ये पूरा करता है, बिल्कुल इसमें शुगर नहीं है। और जो भी इससे मतलब इसे खाते हैं जो, उससे उनकी कमज़ोरी भी दूर होती है और ये खून बढ़ाने में भी बहुत सहयोग करती है। तो डायबिटीज़ पेशेंट के लिए बेस्ट दाल है चने की दाल। आप इसे बदल बदल कर किसी भी तरीके से खा सकते हैं। चने की दाल बिल्कुल बेस्ट दाल है। तो वीडियो आपको कैसा लगा अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और जो भी ये दालें बताई हैं उनको आप अपने डाइट में शामिल करिए। और डायबिटीज़ से डरने की ज़रूरत नहीं है। डायबिटीज़ में सिर्फ़ और सिर्फ आपको परहेज़ से चलना है। जितना आप डायबिटीज़ में परहेज़ से चलेंगे उतना ही आप ज़्यादा टाइम तक स्वस्थ रह पाएंगे, क्योंकि आपको अपनी डायबिटीज़ को बस बढ़ने नहीं देना है, बस कंट्रोल में रखना है। तो स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। आपकी अपनी friend real one Madhu blogger. Thank you so much.